नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets.
Kumbh Rashi, राहु जो सुख समृद्धि के कारक, वो नक्षत्र परिवर्तन करने जा रहे हैं पूरे आठ महीने तक। जब वो नक्षत्र परिवर्तन कर शनि के नक्षत्र में आएंगे तब आपके ऊपर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। ग्रहों का राशि परिवर्तन बहुत ज़रूरी भी है और इसके फल भी प्राप्त होते हैं। राहु को कलयुग का राजा कहा जाता है। राहु आपको सब कुछ दे सकता है और जब ये नक्षत्र परिवर्तन करेंगे, अपने स्वामी शनिदेव के नक्षत्र उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र में आएंगे, तब 19 मार्च 2025 तक यहीं पर रहेंगे। तब इसका प्रभाव क्या होगा, कौन से उपाय करके आप राहु के जो बुरे परिणाम है उससे बच पाएंगे, चलिए जानते हैं विस्तार से। देखिए, राहु मीन राशि में है और इसके पहले रेवती नक्षत्र में चल रहे थे। अब वो नक्षत्र परिवर्तन कर उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र में आ गए हैं। उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र शनि का नक्षत्र है और मीन राशि में राहु का आना, मीन राशि देवगुरु बृहस्पति की राशि है, तो राहु यहाँ पर अच्छे परिणाम बहुत नहीं देते, लेकिन फिर भी राहु मीन राशि में बैठेंगे, शनि के नक्षत्र जो उनके स्वामी हैं उनमें वो प्रवेश कर चुके हैं उत्तरा भाद्रपद में, तब उतना बुरा परिणाम नहीं देगा। जैसा शनिदेव परिणाम देंगे राहु बिल्कुल वैसा ही फल देगा। इसमें शनिदेव Kumbh Rashi में है और आपके लिए शनिदेव की स्थिति अभी अच्छी चल रही है, वक्री शनि चल रहे हैं, अच्छा फल दे रहे हैं और राहु भी बढ़िया परिणाम देंगे, क्योंकि राहु के स्वामी शनि है, वो जब शुभ फल देंगे तो राहु भी देगा। अब मीन राशि जल की राशि है, मछली उनका प्रतीक चिन्ह है। दो विपरीत तरफ देखने वाली, विपरीत दिशा में मुंह करके एक दूसरे के विपरीत रहने वाली जो मछलियां होती हैं वो मीन राशि में आती है, यानी कि कंफ्यूजन, द्विस्वभाव। अब राहु मीन राशि में, राहु जो खुद कंफ्यूज हैं और कंफ्यूजन की राशि में आ गए हैं तो थोड़ा उथल पुथल तो देंगे। राहु अगर बढ़िया हो जाए तो व्यक्ति को राजा बना देता है, बुरे परिणाम नहीं देता। राहु अगर बढ़िया फल दे तो एकदम से आकाश की ऊंचाइयों पर पहुंचा देता है, लेकिन बुरा परिणाम दे तो भिखारी भी बना देता है। तो इसमें राहु आपको क्या देंगे, आज हम जानेंगे यही विस्तार से। अगर आपकी कुंडली में राहु की स्थिति ठीक है तो 100% ये स्थिति काम कर जाएगी और अगले सात आठ महीने तक धीरे धीरे ही सही पर तरक्की करते चले जाएंगे। अगर आप शनि से संबंधित काम करते हैं, अब शनिदेव का काम होता है भूमि के नीचे से निकलने वाली चीज़ों का, यानी माइनिंग, लोहा, कोयला, रत्न, ये सभी चीज़ें पेट्रोलियम का अगर काम होगा आपका है, तब राहु एक ऐसा ग्रह है जो इस समय आपको खूब सफलता देगा। राहु के बारे में कहा जाता है इनको पराजित करना बहुत कठिन होता है, राहु को हराना कठिन होता है, क्योंकि राहु दैत्यों के सेनापति हैं। चंद्रमा सूर्य पर जब ग्रहण लगाते हैं राहु, तो पूरे देवता क्या कोई भी नहीं रोक सकता और ये लगता ही रहता है। तो ऐसे में आप समझ सकते हैं कि राहु कितने बलशाली हैं। तो राहु के चंगुल से ईश्वर भी नहीं बच सकते। ऐसे में चलिए जानते हैं कि देखिए, एक राहु और केतु एक ही शरीर के दो अंग हैं। राहु बहुत बलशाली है। राहु और केतु इंसान के बुद्धि को भ्रष्ट भी करता है। राहु मति भ्रम करता है, समझदार को बेवकूफ़ बनाता है, बेवकूफ़ को राजा बना सकता है। यानी आप कितने भी बुद्धिमान हैं, लेकिन अगर राहु आपका गलत थोड़ा भी अगर कुंडली में गलत स्थिति में आ जाए या गोचर में आ जाए, तो आप कितने भी बुद्धिमान हैं, आप एकदम से कोई डिसीजन नहीं ले पाएंगे और धरातल में आ जाएंगे। राहु के पास धन देने की ताकत है तो लेने की ताकत भी है, क्योंकि ज्योतिष में कहा गया है राहु धुआं है और धुआं को कोई रोक नहीं सकता, वो कहीं भी जा सकता है, कितना भी आप बंधन बांध दो, एक बार उठेगा तो फैलता जाएगा, बिल्कुल वैसा ही राहु है। तो राहु बढ़ाव है, राहु रुकने का नाम नहीं है। राहु एक ऐसा है जो देने पे आ जाए तो वो आपकी भूख मिटने नहीं देगा, थोड़ा और ये भूख आपके पास लगातार रहेगा। आप एक मांगेंगे एक करोड़ मिलेगा। राहु कुछ ऐसा ही करता है। राहु को प्रसन्न करने के लिए आप नीम का पत्ता नहाने के पानी में डालकर अगर नहाया करें तो राहु शुभ फल देने लगता है और अशुभ फल कम हो जाते हैं। या फिर शिवजी की उपासना करने से नियमित रूप से शिवलिंग पर जल अर्पित करें तो भी राहु शांत रहता है। तो जो उत्तर भाद्रपद नक्षत्र है, इस नक्षत्र के बारे में कहा जाता है ये रहस्यमयी नक्षत्र है, क्योंकि ये शनि का नक्षत्र है, आध्यात्मिकता का नक्षत्र है। तो शनिदेव सफलता के कारक हैं। अभी शनिदेव वक्री चल रहे हैं। शनि शुभ हो तो खूब धन देते हैं, खूब सफलता देते हैं। और राहु का शनि से मिलना बढ़िया तो बहुत नहीं है, क्योंकि कुछ चीज़ें गड़बड़ भी होंगी। स्वामी के नक्षत्र में जाएंगे तो लाभ तो होंगे, लेकिन कुछ स्थितियां ऐसी बनेगी, थोड़ी मुश्किलें भी देंगी। अचानक से धन तो आएगा, क्योंकि अचानक ही देता है राहु, और नक्षत्र के स्वामी में जब जाएंगे तब यहाँ पर आप अगर गैस, ऑयल, मिनरल जैसी चीज़ों के कारोबार से जुड़े हैं तो आपको यहाँ पर लाभ तो देंगे। राहु मीन राशि यानी कि मछली की राशि, पानी की राशि, राहु के पास सिर है, धर नहीं है। तो संसार में बिना पैर वाले जितने भी जीव जंतु हैं यानी रेंगने वाले, वो सभी जीव जंतु का कारक राहु ही है। तो राहु का वास आपके आसपास कहाँ है ये आपको पता है। तो चलिए जानते हैं आपके ऊपर राहु का प्रभाव क्या रहेगा अगले आठ महीने तक। क्योंकि राहु जब Uttarabhadrapad Nakshatra में आते हैं तो व्यक्ति को बातूनी बना देते हैं, दीवा स्वप्न दिखाने लगते हैं, थोड़ा आलस्य भी दे देते हैं। यानी बातें तो बहुत करेंगे पर जब करने की समय आएगा तब थोड़ा सा मतिभ्रम करा देंगे। तो आपके अंदर जो प्रवृत्ति है नकारात्मक, उनसे बचना होगा। इसीलिए आपको दिन की शुरुआत योगा, एक्सरसाइज और सकारात्मक सोच से करना होगा। ऐसे लोगों की संगति करें जो आपको मोटिवेट करते हैं। गलत उल्टी सीधी बातें अगर मन में चल रही है तो उस चीज़ों से आपको बाहर निकलना होगा, तब जाकर आपको लाभ होगा। Kumbh Rashi, राहु मीन राशि में यानी आपके दूसरे घर में, सेकेंड हाउस में, तो राहु यहाँ पर आकस्मिक परिवर्तन लाने वाला माना जाता है। शनिदेव के नक्षत्र में चल रहे हैं, आपके लग्न के स्वामी हैं शनिदेव, और लग्न और राशि पर से ही गोचर कर रहे हैं, वक्री हैं शनिदेव। अब देखिए, इस समय आपको महसूस होगा कि धन की स्थिति को लेकर आपका व्यक्तित्व तो इस समय बहुत परिवर्तन, परिवर्तित हो चुका है। पॉजिटिव परिवर्तन होगा, नकारात्मक भी हो सकता है कुछ मामलों में, लेकिन ज़्यादातर आप सकारात्मक रहेंगे। अब देखिए, यहाँ पर शनि की स्थिति अगर आपकी कुंडली में पॉजिटिव है तो महसूस करेंगे ये समय बहुत सारा धन दे रहा है, आकस्मिक रूप से धन देगा। और दूसरा, इसमें आपका व्यक्तित्व तो भी एकदम से सकारात्मक हो जाएगा, स्वास्थ्य की जो मुश्किलें थी उसमें सुधार होगा, और इस समय हेल्थ में जो भी प्रॉब्लम था वो ठीक होगा। धन की स्थिति भी कुछ न कुछ निगेटिव है, लेकिन धन खर्च होगा शुभ कार्यों पर। तो शनिदेव जो आपके व्यय स्थान के भी स्वामी हैं, तो वो कुटुंब को लेकर खर्चा हो या फिर बड़े बुजुर्गों पर खर्चा हो या फिर आप अपने आप को बेहतर करने के लिए आपके स्वास्थ्य के ऊपर खर्चा हो, लेकिन खर्चा करवाएगा। जो दूसरा भाव होता है मारक भाव भी है। अब यहाँ पर देखिए, आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। अब शनिदेव इस समय वक्री हैं, वक्री स्थिति में बैठे हैं। राहु की स्थिति है धन देने वाला। राहु निगेटिव ग्रह है। राहु धन देने के लिए कभी मना नहीं करता। धन एक पॉजिटिविटी धन को हम मानते हैं और धन की प्राप्ति पॉजिटिव चीज़ें होती हैं। अब देखिए शनिदेव अगर आपके पॉजिटिव हैं कुंडली में, तब यहाँ पर राहु खूब लाभ करवाएगा। लेकिन दूसरी तरफ आप शेयर मार्केट में जरूर जाएंगे, क्योंकि द्वितीय भाव का राहु आकस्मिक धन के तरफ मोड़ देता है, आकस्मिक रूप से चीज़ों को प्राप्त करने की तरफ मोड़ देता है। तो प्रॉपर्टी के मामलों में भी स्थिति चेंज होगी, स्थितियां बनेगी कि आपको एकदम एकदम से आप उन चीज़ों में चले गए और वहाँ पर इन्वेस्ट कर रहे हैं, पर बिना सोचे विचारे कहीं इन्वेस्ट ना करें। हालांकि दूसरे भाव में जब राहु आते हैं तो व्यक्ति झूठ बोलने लगता है, नशा करने लगता है, नशा का आदी हो जाता है और उत्तर भाद्रपद नक्षत्र में है तो ऐसे में परिवार में आपका सम्मान बढ़ेगा। लेकिन इस समय दूसरे भाव में राहु अलग-अलग प्रकार की भाषाओं को भी दर्शाता है, तो शनि का नक्षत्र है, ये गोचर बहुत इंपॉर्टेंट है। वाणी से, कर्मों से किसी व्यक्ति को आप प्रभावित भी करेंगे और दूसरा, आप जिस भी क्षेत्र में हैं उस क्षेत्र के मास्टर हो जाएंगे। तंत्र की तरफ आपका झुकाव देगा राहु। गलत कृत्य किया है तो क्षमा मांगिए, क्योंकि ये समय है जो कर्मों का फल देगा। हालांकि धन आएगा, लेकिन धन खर्चा भी खूब करवाएगा। तो ऐसी चीज़ें होंगी जो 18 साल पहले हुई थी, कुछ चीज़ें रिपीट होंगी, कुटुंब की वृद्धि होगी, अच्छी खुशियां आएंगी, धन आएगा। धन्यवाद, फिर मिलेंगे।